रावण, आ रहा हूं न्याय के दो पैरों से अन्याय के दस सर कुचलने। आ रहा हूं अपनी जानकी को ले जाने। आ रहा हूं।
तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, the epic Ramayana saga पर बेस्ड फिल्म Adipurush ने कल अपने नौ दिन कंप्लीट करके दसवें दिन में एंट्री मार ली है और लगातार निगेटिव कमेंट्स और निगेटिव रिव्यू से क्रिटिक्स होकर Adipurush फ्लॉप होते नजर आ रही है दिन पर दिन। और इंडिया की एक भारी भरकम बजट में बनने वाली film Adipurush box office collection के मामले में रोज स्लो डाउन होते नजर आ रही है। जय दोस्तों, मूवी ने अपना पहला हफ्ता शानदार तरीके से कंप्लीट कर लिया है, जिसमें से पहले तीन दिन काफी अच्छी ग्रोथ करी थी और जैसे तैसे एक मोटी कमाई करने में सफल हो पाई थी। तो आज जानेंगे कि मूवी अभी तक कितनी कमाई कर चुकी है, मूवी अपना बजट साढ़े छह सौ करोड़ कवर कर पाएगी या नहीं, पहले दिन कितना कमाए, मूवी हिट है या फ्लॉप, पब्लिक की तरफ से कैसे रिव्यू मिल रहे हैं, सब जानेंगे उस कुछ ही देर में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना अगर आप भी Adipurush से रिलेटेड लगातार अपडेट चाहते हैं और Prabhas के डाई हार्ट फैन हैं तब। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पैन इंडिया सुपरस्टार Prabhas जो बाहुबली जैसे लीजेंडरी मूवी देकर इंडिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म में नाम दर्ज कर लिया था। दोस्तों आफ्टर बाहुबली Prabhas को वो पीक, वो नाम, वो लेगेसी फिर से नहीं मिल पा रही है। Prabhas ने जो लिमिट सेट करी थी, क्योंकि लोग अब Prabhas को सेम बाहुबली जैसे कॉन्टेंट में ही देखना चाहते हैं। इसी उम्मीद से पब्लिक को जो एक्सपेक्टेशन था साहो फिल्म को लेकर, पर हुआ कुछ नहीं, साहो भी पिट गई, वो भी वी एफ एक्स के मामले में ही मार खाई। सेम गलती करने के बाद मेकर्स ने फिर Prabhas नाम का ब्रांड इस्तेमाल करना चाहा, साथ ही एपिक रामायणा ब्रांड का भी नाम इस्तेमाल कराया गया इस बार तो, और Adipurush जैसा डिजास्टर मूवी बना डाली। और इस बार तो फिल्म में गलतियों की भरमार निकाल डाली और फिर से एक बार फिर वी एफ एक्स के मामले में बुरी तरीके से मार खाते हुए फिल्म ने लगातार स्लो डाउन होते जा रही है और फ्लॉप होते नजर आ रही है। लेकिन Prabhas और रामायण का नाम इस्तेमाल करके जो स्ट्रेटजी सेट करना चाहते थे मेकर्स, वो फेल हो चुकी है उनकी पूरी तरीके से। और मूवी पहले तीन दिन काफी अच्छी कमाई करते हुए नजर आई थी, लेकिन चौथे दिन से बिल्कुल सत्तर परसेंट से नीचे का आंकड़ा गिराकर मूवी बुरी तरीके से फ्लॉप होते जा रही है। दोस्तों पैन इंडिया सुपरस्टार Prabhas के लीड में बनने वाली Adipurush, जिसको ओम राउत ने डायरेक्शन दिया है और लगभग साढ़े छह सौ करोड़ पर बनने वाली इस फिल्म ने अपना फर्स्ट वीक जैसे तैसे कंप्लीट तो कर लिया है और आज दसवें दिन में एंट्री भी मार ली है। दोस्तों अपने पहले तीन दिन तक बहुत मोटी कमाई करते हुए मूवी ने, लेकिन अपने पहले दिन से ही निगेटिव रिव्यू, निगेटिव रिएक्शन के साथ मूवी हर दिन स्लो डाउन आंकड़ा शो करते नजर आ रही है। दोस्तों मूवी का कंटेंट रामायण से प्रेरित होकर कुछ एक चेंजेस करके सजाया गया था, जो कि जनता को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। वो इसलिए भी क्योंकि रामायण के साथ लोगों की सीधी सच्ची श्रद्धा जुड़ी होती है। प्रभु श्री राम का नाम सच्चाई व अच्छाई का नाम प्रतीक शो करता है और उनका नाम, उनकी जीवनी का साथ छेड़छाड़ करना ये जनता कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी। जहाँ दोस्तों बात अगर कास्ट की करें तो Prabhas as Raghav, Shri Ram, Kriti Sanon as Janaki, Sunny Singh as Lakshman, Devdutt Nage as Hanuman और मेन विलेन लंकेश के रूप में आपको सैफ अली खान को दिखाया गया है। बात करें बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो दोस्तों ओपनिंग का सॉलिड तरीके से करते नजर आई थी मूवी। इसी के साथ इस साल की जायंट मूवी पठान के ओपनिंग डे के कलेक्शन को भी खदेड़ दिया था और अपने पहले हफ्ते के कलेक्शन से एस आर के और सलमान की फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस और किक जैसी फिल्म को भी खदेड़ दिया था। साथ ही साहू का भी कमाई के मामले में पीछे कर दिया Adipurush ने। जय दोस्तों अपने पहले दिन ऑल ओवर इंडिया से total gross box office collection लगभग एक सौ तीन करोड़ के आसपास करके और total world wide box office overseas को मिलाकर लगभग एक सौ चालीस करोड़ से ऊपर का कमाई करी थी अपने पहले दिन से।
इसी के साथ पहले तीन दिन में ही लगभग तीन सौ चालीस करोड़ का बिग कलेक्शन करते हुए साथ ही सभी के होश उड़ा दिए थे। लेकिन अपने चौथे, पांचवें, छठे और सातवें दिन तक पहला हफ्ता कंप्लीट करते हुए कमाई का आंकड़ा लगातार गिरता गया। नौबत ऐसी आ गई कि एक बार के लिए अब पूरी दुनिया से बीस करोड़ के ऊपर कलेक्शन भी जाता नहीं दिख रहा है और अपने पहले हफ्ते तक कमाई लगभग चार सौ बीस करोड़ के आसपास ही करने में सफल हो पाई थी फिल्म, जो कि Prabhas के स्टारडम के लिए बिल्कुल अच्छा नंबर नहीं है। इसी के साथ अपने आठवें दिन भी आंकड़ा स्लो डाउन ही देखने को मिला और अपने दूसरे हफ्ते की शुरुआत में भी निराशा ही हाथ लगी मेकर्स को और आठवें दिन में मात्र साढ़े सात करोड़ की कमाई कर पाई थी फिल्म। इसी के साथ कल यानी अपने नौवें दिन में भी मात्र नौ करोड़ तक के आंकड़े को ही छूने में सफल रही मूवी। बात करें आज यानी दसवें दिन की, तो संडे का फुल एडवांटेज लेते हुए कल से आंकड़ा ऊपर जाता दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, हिंदी से लगभग तैंतीस लाख की एडवांस करते हुए हिंदी बॉक्स ऑफिस से साढ़े तीन से चार करोड़ के आसपास कमाई करते नजर आ रही है मूवी अपने एंड ऑफ the day तक। इसी के साथ total Indian box office collection end of the day तक लगभग आठ करोड़ के आसपास पहुंचा देगी और पूरी दुनिया से लगभग दस करोड़ का बिजनेस करने में सफल होते नजर आ रही है फिल्म अपने दसवें दिन के खत्म होते होते। दोस्तों मैंने बहुत बोल लिया, अब आपकी बारी। आपको क्या लगता है मूवी बिल्कुल फ्लॉप है या हिट हो सकती है अभी भी? आप लोगों का क्या कहना है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। दूसरा, अगर आप लोगों ने मूवी देख ली है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करके जाना अपना एक्सपीरियंस। बाकी मूवी रिव्यू और बॉक्स ऑफिस से जुड़ी सारी अपडेट्स के लिए और बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ फिल्मों के अपडेट्स के लिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहना। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। दूसरा, अंगूठे वाला बटन दबा के वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।